नमस्कार निज़ पॉइंट लेकर हाजिर हूं मैं राजीव तो दोस्तों इस वक्त हम लोग तेलंगाना में है तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद और यहां हमारे पीछे आप देख रहे होंगे तेलंगाना स्टेट सेक्रेटरियट है यह बड़े इसी भवे बिल्डिंग आप देख रहे हैं और इसी सेक्रेटरियट से तै होता है कि सरकार कैसे चले लेकिन उससे पहले सरकार बने कौन सरकार में आये कैसे सरकार बने इसकी प्रक्रिया चल रही है यानि की वोटिंग की प्रक्रिया जो है वो जल्दी से जल्दी शुरू होने वाली है और सबसे बड़ी बात कि तेलंगाना में 30 तारीक को वोटिंग और और कल यहां पर पूर्ण मद्दान हो रहा है नहीं हो रहा है यह तमाम चर्चा हम करते हैं तिलंगाना में 119 सीटें हैं आप जानते हैं 119 सीटों की इस विधान सभा के लिए 4 प्रमुख दल हैं आपने सामने चार में से चारो दल कौन कौन से हैं देखिए बी आरेस जो पहले टी आरेस यानिते लंगाना राश्ट्र समिती या भारत राश्ट्र समिती के रूप में परिवर्तित हो चुकी है और दो बार से लगातार के सी आर यानि के चंशिकर राव यहां के मुख्यमंत्री है और इसके अलावा दूसरी पार्टी कौंग्रेस है तीसरी पार्टी बीजेपी है चौथी पार्टी असदुदी नौवेसी की AIMIM है तो ये चार पार्टियां लेकिन मज़िदार तथी ये है कि 119 सीटों में से असदुदी नोवईसी की जो पार्टी है मातर 9 सीटों पर चुनाओ लड़ रही है क्या मातर 9 सीटों पर फाइट करके आप सरकार बना सकते हैं सवाल होगा नहीं बना सकते लेकिन असदुदी नोवईसी के जो समर्थ है के वो कहते हैं सरकार हमारी पाटी बनाएगी आप इसका मतलब किसी न किसी के समर्थन में जाएंगे अगर सरकार बनाने के नौबत आई तो दूसरी तरफ बीजेपी है जो पिछली दफ़ा दो हजार अठारह में मातर एक सीटे जीती थी फिर उपचनाओं में जीत कर पाथ सीटों तक आ गई और बहुत दमखबन के साथ चाहती थी सोचती थी कि हम अगली दफ़ा यानि की दो हजार तेईस के चुनाओं में केसी आर को टक कर देंगे लेकिन आप आज की परिस्ति जबकि अब दो दिन का कैमपेंड बाकी है और ऐसे में साफ दिखाई दे रहा है कि बीजेपी कहीं न कहीं पटरी से उतर चुकी है तो अब बचती हैं दो पार्टियां एक पार्टी बी आरेस और दूसरी पार्टी कॉंग्रिस और बी आरेस और कॉंग्रिस के बीच ही जबरदस फाइट दिखाई दे रही है जब हैदराबाद के आसपास आप रहे हैं यहां बात कीजिए तो कुछ बाते होती हैं हैदराबाद से बाहर निकल के जाईए तो कुछ बाते होती हैं हैदराबाद से आज हम लोग बाहर निकल के गए 100 किलो मीटर के दाइरे में ये समझने की कोशिश कर रहे थे कि आखिर यहां की सियासत में हैदराबाद और हैदराबाद के बाहर के लोग क्या कुछ कहते हैं तो यहां समझ में आया कि नहीं हैदराबाद के बाहर केसी आर से जादा कॉंग्रिस का जोर है ये एक प्रमुक्तत्य है दोस्तों कॉंग्रेस का जोर केसी आर से ज़ादा हैदराबाद के बाहर यानि तेलंगाना में बहुत ज़ादा जोर है हम लोग अलग अलग जगों पे गए जहां जहां गए उन सब की चर्चा करेंगे उसके बारे में रिपोर्टाज भी आपको दिखाएंगे और इस चर्चा में आगे क्या रननीती होने जा रही है खास कर तिलंगना की जो रननीती तिलंगना में जो कुछ होने जा रहा है चुनाओ में वो सब कुछ हम आपको बताएंगे ही लेकिन सबसे बड़ी बात ये कि यहां आज चुनाओ परचार के लिए अलग लग दलों के नेता आये हुए थे जहां पहले बता चुका हों कि बीजेपी पटरी से उतर चुकी है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस पार्टी लगातार जोर सोर से यहां चुनाओ में लगी हुई है और चुकी बी आरेस की सरकार है तो बी आरेस है ही सबसे ज़्यादा अभी तक बी आरेस के मुख्यमंत्री तिलंगाना के मुख्यमंत्री के चंशेखर राव रैलिया कर चुके हैं लेकिन इसके अलावा कॉंग्रेस पार्टी भी कहीं से भी कम नहीं है कॉंग्रेस पार्टी ने यहां पर आप जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी ने यहां सीधे सीधे राहुल गांधी को प्रियंका गांधी को मलीकारजुन खरगे को इन सब को जोक रखा है पूरी की पूरी कॉंग्रेस टीम यहां पर है आज कॉंग्रिस पार्टी ने अपनी तरफ से प्रियंका गांधी को मैदान में उतारा था प्रियंका गांधी जब मैदान में आती है तो emotional card उनके सामने होता है राहुल गांधी के सामने आपने कल देखा होगा कि एक महिला बुजूर्ग महिला इंद्रा गांधी के नाम पर लिखी गई एक कविता को पढ़ रही थी और उनके सामने गा के सुनाया आज जब प्रियंका गांधी मंज पर पहुंची तो उन्होंने इंद्रा अम्मा से लेकर सोनिया अम्मा दक की बात की और इंद्रा अम्मा, सोनिया अम्मा और कॉंग्रिस उसको कितना पसंद करती है यहां की जनता इस पर विचार प्रकट कर रही थी प्रियंका गांधी आई ज़रा सुनते हैं प्रियंका गांधी के उन विचारों को और चर्चा को आगे बढ़ाते है सीधी सी बात है आपको इंदिर अम्मा याद है सोनी अम्मा से प्यार करते हो क्यों करते हो क्योंकि उन्होंने आपकी सेवा की जब आप संकट में आपकी आवाज सुनी उनकी जो सरकारे थी उनका जितना भी काम था वो आपके पक्ष में किया किया सीधी सी बात है एक तरह की राजनीती एक तरह की सरकार जनता के लिए चलती है जनता के हित में चलती है और दूसरे तरह की राजनीती दूसरे तरह की सरकार सिर्फ अपने हित में चलती है सिर्फ अपने नेताओं के महलों को बनाने के लिए ब्रश्टा चार करने के लिए और स कर रही हैं और इंदरा गांधी को कैसे यहां के लोग याद करते हैं सोनिया गांधी को आप याद करते हैं कि नहीं करते हैं यह तमाम बाते हैं आज प्रियंका गांधी अपने मंद से कर रही थी और कहीं न कहीं आप जानते हैं कि कॉंग्रेस पार्टी जब मैदान में रहती ह और इंद्रा गांधी की एक छबी एक आकरती कही न कहीं सिमिलेरिटी दिखाई देती है प्रियंका गांधी के अंदर इसलिए लोग बहुत जल्दी कनेक्ट करते हैं प्रियंका गांधी से और प्रियंका गांधी भाशन देने की कला में पहले से बच्पन से ही माहिर रही हैं आप जानते हैं लेकिन अब राहुल गांधी भी उसकला को अपना चुके हैं और एक खांदानी गुन होता है भाशन देने का जो गुन कहीं जवालाल नहरू में था वही गुन इंडरा गांधी में और वही गुन सोनिया गांधी से होते हुए राहुल गांधी राजीव पर इस विशह में चर्चा कर रहे थे तो इसी बीच यहां के एक प्रसिद गाउं में सबसे सुन्दर गाउं में पहुँचे हम लोग और ये सुन्दर गाउं बहुत ही मसहूर है अपने हैंडलूम के लिए और इस हैंडलूम की वीबिंग कैसे होती है कैसे हैंडलूम बनाय कुछ चल रहा है यहां की जनता क्या कुछ कह रही है कैसे समझ रही है पहले आप उस वीडियो को देख लिजे उसके बाद हम चर्चा करेंगे बताएंगे कि यह कौन सा गाउं है क्यों इतना महत्वपूर्ण है और यहां से जब हम आगे बढ़े तो आगे जाकर के भी क्या यहां पर शी जुद के बोले पूरा वही इसका गर में पूरा वही ले रहे पूरा इसको भिज़ी नहीं पारा कुछ यूद यहां आम पास पूरा कस्तमर आने से ने लिए कर, यहीं तो अधी बैट है कुछ भी नहीं है प्राबी गवर्मेंट तो ब्रॉप्यज यहीं होग इसलिए आप चुन रहे हैं कि दूसरी सरकार जो है वो आए सरकार में परिवर्तन हूँ और कुछ पुता बोल के आम चोच रहे सा क्या राजनीतिक माहुल क्या चल रहे है एलक्शन का मूड क्या है इलक्शन का मूड है इधर तीन पार्टी है एक टीरेस है एक कांग्रेस बीजेपी है मगर टीरेस में कांग्रेस में दोनों में फाइट है फाइट है दोनों पार्टी का फाइट है इसलिए तो टकर है अभी तो तफ है लड़ाई हुआ तो इसलिए तफ है कौन कांग्रेस और BARS की लड़ाई की लड़ाई जबरदस्त है लेकिन कॉंग्रेस को एज यहां बताया जा रहा है अलग अलग जगों से और बहुत ऐसी बाइट्स बहुत ऐसे लोगों की विचार जो है वह हम आप तक पहुचाएंगे जिन लोगों को भी हमने कैमरे पे कैद किया है कई लोग ऐसे भी हैं कुछ यहां से हम नलकॉंडा पहुचे थे पोचमपली गाउं जो है यह काफी महतुपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि यह सिल्क के लिए और कॉटन दोनों हैंडलों के लिए काफी मशूर है यहां के साड़ियां काफी मशूर है और इस गाउं को यून ने यून ने और नलकॉंडा जो है वो भी केसी आर का गर है इसलिए क्योंकि वहां पे साथ सीटे विधान सभा की हैं जिसमें से छे सीटों पर बी आरेस का कबजा है दोजार अठारह में लेकिन इस बार और सेकेंड पोजिशन पर हर सीट पर कॉंग्रेस पार्टी थी लेकिन इस बार य परसेंट दलित हैं माफी चाहता हूं 18% दलित हैं आधिवासी हैं यहाँ पे 12% और 13% मुसल्मान हैं ऐसे 43% जिधर जाएंगे सरकार उनकी बन जाएगी क्या ये 43% में सिंद्बारी करने में कॉंग्रेस पार्टी सक्षम हो पाई है तीस तारीकों वोटिंग के दिन और उसके बाद तीन तारीकों रिजल्ट के दिन पता चल जाएगा लेकिन इस वक्त दोस्तों हम मौझूद हैं अधराबाद में और हमारे पीछे जो आप देख रहे हैं यहां का सेक्रेटरियट है और यह पार्क जहां पर हम लोग खड़े हैं और सबसे बड़ी बात कि जड़ा पीछे दिखाएए शंक की आकरिती जड़ा पीछे अगर रोल करके ले जा सकते हैं बहुत ही शांदार ढंग से इस पर थोड़ा अगर नीचे करेंगे तो उस पर भी रिफ्लेक्शन है इस सेक्रेटरियट का थोड़ा सर नीचे करेंगे तो वाइट कलर में अगर जूम करके ला पाएं तो वो जो सेक्रेटरियेट है वो दिखाई दे रहा है इस पे भी क्योंकि ये शीशे का बना हुआ है और उस पर लाइटिंग की बहुस्ता इतनी शांदार है कि ये शंख के नीचे पूरा का पूरा शीशा है तो ये सब कुछ थोड़ा थोड़ा जहां हम जाते हैं वहां की विशेशता आज प्रियटक स्थल है वो सब आप तक हम पहुचाने की कोशिश करते हैं आप परियटक बन करके आएं जब तो आप हमें याद करें और इन चीज़ों को देखने की कोशिश भी करें तो हैदराबा प्रशांग जी के अलावा हमारे साथ कुछ और वरे साथी जूड़े हुए हैं वीजे शंकर सिंग साहब हैं, सुनिल शुकला जी हमारे साथ जुडे हुए हमारे साथ डॉक्टर दीपक पाचकोर जी है और अमलिंदू उपाधिया जी है आप सब का स्वागत करता हूं इस्तिक्बाल करता हूं स्वागत इस्तिक्बाल आप तमाम दोस्त साथी शूपशिन तक आप सब का भी जो अब तक जुड़ चुके हैं जुड़ने वाले हैं इस कारिकरम में और कारिकरम सीधे तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद से और अ चार-पांस मिनट लेट हो गए लेकिन आज चुकी आप आए हैं प्रशान जी हम लोग घूम करके जल्दी आप से समझना चाहता हूं कि अब कल से लेकर आज तक में कल जो आप कह रहे थे कि बी आरेस और कॉंग्रेस के बीच में हाँ जबरदस्त फाइट है उसमें कुछ परि का कबजा है और उनका उनका गड़ है वो और एक तरीके के आवाज आ रहे थी वहां पर बी आरेस और कॉंग्रेस बीजेपी कोई नहीं है वह ओसी है और सुनने में यह आ रहा है लोगों से बात करने में कि दो तीन सीट में इस बार ओसी भी संगर्श करते दिखाई दे रह है जी जब है दुदाओबास से बाहर जाएंगे तो आज हम नलगोडा के और वहां पे नलगोडा कभी वाम पंठी को गड़ होता था कभी वहक BeneHmm साथ सीटेए नर्गोना लोक्समा सीट की जो कि गpadली नीकल रही थी तो वामपंथEE भी तो लड़त निखाई दे रहे हैं और मज़े की बात है कि वामपंथी वहाँ पर तो यह भी फॉर ब्लॉक का ओको वह इंडिपेनिट तौर पर खड़ा हो गया है लेकिन अपने आपको फॉर ब्लॉक का करियर बता रहा हूँ तो यह सब कुछ नंगोणा में देखने को मिल रहा है लंगोणा बहुत रोचक सीट है इसलिए हम लोग गए कि वह सीट चात में से छे टीरेस के पास है और यह सभी सीटें दो सीटों को छोड़के टीरेस ने कॉंग्रेस चीनी है और जब हम लोग वहाँ गए तो हमको यह दिखाई दिया कि इस बार वो स्विंग जो है वो कॉंग्रेस की तरफ होता वो दिखाई दे रहा है यानि अगर जो है भावना हम देख सकते हैं कि वहाँ से हमको मिल रही है तो जो आपको सवाल था कि कॉंग्रेस कल से आग तक में जो हमने देखा कि कॉंग्रेस के बारे में बात करने वाले लोगों की संख्या बढ़ गई है और लोग बात कर रहे हैं और एक बहुत रोचक जो ललाई ज हारों में है और उसके बारे में भी हम बात करेंगे लेकिन कल से लेकर आज तक में एक परिवर्टन वो दिखाई दे रहा है वो परिवर्टन ये है कि क्या B.R.S. के सामने कॉंगरेस उतनी दूरुस्ती के साथ उतनी मजबूती के साथ फाइट कर रही है इसका जबाब होगा जी हाँ बिल्कुल और मजबूती ही नहीं बलकि कॉंग्रेस के बारे में बोलने वालों की संख्याँ ज्यादा सुनाई पड़ रही है और कई लोग बोलते ही कि नहीं जी इस बार हमको कॉंग्रेस मांगता लेकिन कॉंग्रेस ही नहीं मांगता लोग कहते हैं कि हमको राहुल गांधी मांगता ये भी कहते हैं और राहुल गांधी फिर हम पूछते हैं कि राहुल गांधी CM के रूप में मांगता आपको या आप दिल्ली में देखना चाहता तो बोलते हैं कि नहीं हम उनको दिल्ली में देखना चाहता उनको प्राइम मिनि बहुत अच्छे लोग हैं और एक चीज और दिखाई दी कि बीजेपी वहाँ पे गायव है हैदराबाद के बाहर तो बीजेपी के जंडे बैनर भी ने दिखते वरकर और मोटर साइकल और इस्तियार तो छोड़ दीजे तो बीजेपी का केवल जो शोर है वो टीवी चैलों में है वो भी तभी जब वहाँ रेलिया हो रही है जमीन पे बीजेपी नहीं है यही बड़े आश्चर की बात है कि वो रेलियां बहुत बड़ी-बड़ी कर रहे हैं प्रधान मंत्री और योगी आजेतनात और आमिश्चा और नडड़ा साब लेकिन जमीन पे बीजेपी नहीं दिखाई दे रही कम से कम हैदराबाद के बाहर जो हम लोग लिकलते हैं तो जितने दूर भी हम लोग गए पांच-छे विधान सबा सीटे हैं हम लोगों ने देखी कहीं हमको बीजेपी कर नाम और निशान ने दिखाई दिया तो ये भी बड़ी एक नोट करने वाली बात है कि बीजेपी गायब है यहां से बिल्कुल बीजेपी ना सिर्फ गायब है बलकि बेपटरी हो चुकी है जो पहले कह चुका हो और परजान टंडन जी भी इस बात की पुश्टी कर रहे हैं क्योंकि यहां पर राजधानी में हैदराबाद में तो बीजेपी के नाम लेने वाले एक के दुके लोग दिखाई दे भी देते हैं सुनाई पड़ भी जाते हैं लेकिन यहां से जब आप बाहर निकलते हैं तो परिष्टियां बिलकुल दूसरी दिखाई देती हैं बीजेपी का नाम लेवा कोई नहीं दिखाई देता इसलिए चार पार्टियों में से अगर देखें जो बीजेपी है बी आरेस है कॉंग्रेस है और ए आई एम आई एम है इन चार पार्टियों में से दो पार्टी पहले ही गायब नजर आ रही हैं AIMIM 119 में से जो 119 सीटों पर के विधान सभा चुनाओ हो रहे हैं उन 119 में से मातर 9 सीटों पर आसदुदीनोवईसी की पार्टी लड़ रही है तो बाकी जो 100 सीटें हैं उस पर 110 सीटें है उस पर क्यों नहीं लड़ रही है एक बड़ा सवा है असदुदीनोवईसी के लिए दूसरी बात ये है कि को बीजेपी जो 2022 में बड़े दमखम के साथ में यहां राश्री कारिकारणी की बैठक करती है और इस उमीद के साथ बिलकुल उसी उमीद के साथ जैसे विष्ट बंगाल में बीजेपी गई थी कि चलिए अब हम हमार से बाहर है लोग सभा की चार सीटे जीतने वाली बीजेपी ते लंगाना में फाइट से बाहर क्यों हो गई जरा ये बहुत बड़ा सवाल है क्या की फौवर ब्लाक और सीपिय इम घंडे दिखाई दी अब लेकर बीजेपी आई नि को लेकिन अब ओर इस पे बात करेंगे कि ये मामला क्या है क्या पर डील का हिस्सा है कि हम रैलिया करेंगे लेकिन ग्राउन पर नहीं रहेंगे क्या ये वोट ट्रांसफर करने की कोई तरीका है या इस पर कोई बात हो रही है इस पर हम लोग जड़ा तहकीकात कल करेंगे और शाम को इस पर कल बात करेंगे ये एक क्या कही डील है क्या आप अपने वोटर्स को ये इस ढंग से मतलब वोट शिफ्ट करा रहे हैं या कुछ और है ये भी हम समझेंगे और कल से लेकर आज तक बहुत कुछ इसमें हमने तहकीकात कर ली है और कुछ तहकीकात और करेंगे लेकिन इसके अलावा एक तहकीका कल से लेकर आज तक हम और कर रहे थे प्रशान टंडन जी अपने साथियों के पास हम आए जो हमारे साथ स्टूडियों में मौजूद हैं लेकिन उससे पहले आपको याद होगा कि कल कुछ लोग ये कह रहे थे कि कॉंग्रेस पार्टी ने करनाटक में किये गए अपने पायवालों से बात की तो कुछ एक ऐसे लोग थे तो सबसे बड़ी बात यहां यह है प्रशान जी कि आज जब हम लोग तहकीकात कर रहे थे तो वहाँ बात ये निकली कि कॉंग्रेस ने इसा वादा किया ही नहीं था कॉंग्रेस ने दो हजार रुपे प्रती माह वहां के गरहनियों को देने का वादा किया था जो गारंटी में उनके गारंटी कार्ड में था और उसको दे करके उसी में से आप हजार रुपे में आप गैस सिलेंडर खरीद लीजी जो एलपीजी गैस, एलपीजी सिलेंडर पे राहत की बात यहाँ पे वादा किया है वो करनाटाक में नहीं था करनाटाक में गारंटी आथा यह वो गारंटी है juegos वादा की है या गारंटी आप निजह हो चुका है वो करनाटक में वैसा वादा नहीं था ये जूटा परचार वाटसअब के जरीए किया गया लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जो जूटा परचार वाटसअब के जरीए ये भी यही आसपास में और खास कर असदुदी नोवेसी के जो गरूप है उस गरूप में इसको परचारित करने की कोशिश बहुत ज़्यादा की गई है और आप समझ सकते हैं कि क्यों की गई है और इससे कैसे डेंट लगाने की कोशिश होती है ऐसे ये कॉंग्रिस को लोगों को समझना चाहिए कि ऐसे जो दुष्परचार होते हैं उसका मुकाबला कैसे करें हला कि आज जैराम रमिश ने प्रिस कॉंफरेंस करके इस बात की का जो रहसे है उससे परदा उठाने की कोशिश की है और जो बात हम लोग कह रहे हैं उनहीं से कैरी फारोड में कर रहा हूँ और उसमें मुश्किल देखिए राजी जी ये है कि ओवेशी साहब का डर ये है कि थोड़ा सा भी वोट अगर शिफ्ट हो गया मुस्लिम वोट कॉंग्रिस की तरफ जिसकी पूरी सम्मावना है मतलब बी टीम की प्रोडिक्टिविटी खतम हो जाएगी तो आप बी टीम कहलाने लाइक भी नहीं रहेंगे आपके पास ए और बी के अलावा सी और डी तो बचता नहीं है और अगर आपकी प्रोडिक्टिविटी यहां नहीं रही तो उसके बाद आप ना बिहार में जाके किसी के लिए बुरा कर पाएंगे या ना किसी का भला कर पाएंगे जैसे बीजेपी का भला करने की कोशिश करते हैं और नहीं आप उत्तर परदेश में जाकर वहां मुसल्मानों के बोट को काट पाएंगे लेकिन क्या आप अपने गड़ में दमदारी के साथ लड़ रहे हैं और क्या तीन तारीकों जो रिजल्ट आएगा उसमें से नौ सीटों में से आप पिछली दफ़ा साथ सीटे जीत के आए थे क्या उस उन साथ सीटों को बरकरार रख पाएंगे ये बड़ा सवाल है जिसका जबाब आने वाले वक्त में मिल जाएगा तीन तारीकों तीन दिसंबर को हम हम ही आप तक पहुचा ही देंगे लेकिन हमारे साथ कुछ परिश साथी जुड़े हुए है उन सबसे आपके बीच उनके जरीया आप सबके बीच पहुचना चाहता हूँ उन सब का परिचे आपको करवा चुका हूँ असब का इस्ति कबाल करच युचा हूँ अस्तिक्बाल स्वागत न दोसे साथी शुपशिन तक आप सब का भी जो अब तक जुड़ चुके हैं जुडने वाले हैं त刃 और तैलंगाणा से जो सते हमें देख रहे हैं उनको एक बार फिर से विशेश तौर पे अभिवादन करता हूं नमस्कार करता हूं स्वागत करता हूं सलाम करता हूं और शस्री आकाल करता हूं तो दोस्तों सीधे आना चाहता हूँ हमारे साथी डॉक्टर प्रकाश इंदुस्तानी जी के पास में प्रकाश जी शायद अभी डिसकनेक्ट हो गए हैं लेकिन सुनील शुकला जी हमारे साथ जुड़े हुए सुनील जी कैसे देख रहे हैं आप अब चुकी दूर से हम लोग ग्राउंड रिपोर्टिंग जो भी है वो आप तक पहुँचा ही रहे हैं आपका विश्लेशन चाहिए कैसे देखा जाए किस धंग से देखा जाए तेलंगाना के इस चुनाव को सुनील जी अब धन्यवाद राजियोजे तेलंगाना का चुनाव बहुत ही रोचक है भारती जन्ता पार्टी संगर्ष में कहीं नहीं है गैर भास्पा मद्दाताओं का विकल्ब बन करके ओभरी है कांग्रेस जो लोग ब्यारस के सरकार से संतुष्ठ है वही लोग भारती जन्ता पा यह भाई हमसे बी इन सभी के विकल्ब पर रूब में कांग्रेस ने अपने आपको लोगों की बीच में रखा है अपनी गारंटीों के साथ अपनी उन योजनाव के साथ जिनकी अबलब भोर करनाटक के चुनाव में गई थी और करनाटक के लोगों ने सको समर्थन दिया थ कि यह सच है कि पिछले पांच सालों में एक सक्री भीपक्षी भूम्क्या कांग्रेस से नहीं अदा कि लेकिन पिछले 10 महिनों से वहां बियारस के सरकार के उपर हमला और बियारस सरकार के खिलाप एक राजितिक माहौल बनाने में सखल हो गई थासों से प्रस्षचार के मुद्दे को लेकर करके किसानों को किये गए वादों को लेकर के और जो भूमिहीं किसानों को जमिन देने की बात की गई थी इस बीच जो अलपसंख्यक समुदा है उसको जो एक उमीद थी उससे बियारस ने उनको निराज क पार्टी के समसे दमदार नेता राजय बाहुलों के खिलाप अगर वियारस के रिलेट नहीं खड़ा करती है तो यह संदेश जाना सोहविक है कि बीजेपी के साथ है अगर हुआ करीम नगर में जिस भार्दी जनता पार्टी के नेता ने कविता जी को पराजित किया था उस न लोगों को पास कराने में अगर वियारस में भार्दी जनता पार्टी के सरकार के मदद की है तो यह लोगों के बीच में संदेश जाना कि बीजेपी मिले हुए हैं इसमें कोई भास नहीं होती है इसी तरह से जो एम अन्य राजियों में पचीसों तीसों में खड़े करती है वह केवल नौज जगों पर चुनाल वड़े हैं कि अपने राजी में इस कारण से भी यह संदेश जाना है कि उसकी एक सांड़ गार्ट बीजेपी के साथ है कि सुनिल जी उत्तर प्रदेश में सुनिल जी उत्तर प्रदेश में पंचानबे सीटों पर कंडिडेट उतारते हैं और अपने राज में 119 में से मात्र नौ जी वहीं मैं कर रहा हूं तो यह पक्कितर संदेश है कि बीजेपी के साथ मिली हुई है तो इसमें बीजेपी बियारस और ए इम इम इन तीनों के साथ गार्ट क संदेश नों के बीच में है इन तीनों के खिलाब कांग्रेश से अपने अपको मजमती से सामने रखी है और रेवना रेटी के नेत्रतों में एक बड़ी प्रहुई तरिके से राजित करेगी ने वहां के प्रहुषाली नेता माने जाते हैं और उनकी सकरियता ने एक विकल् है और इस अभ्यान के शुरुवात राहुल गांदी की भार्जुन यात्रा के दुरान ही शुरू हो गई थी जब राहुल गांदी ने बियारस के सरकार पर तीके अमले कि लिए थे और रोप लगाया था कि इस देश के भरस्तम सरकारों में से एक है इस एक पुरे के पुरे मा करनाटेक्ट में जीत के बाद उसके संसाधनों में भी ताकत आई है और प्लस निताओं की विसे क्रेता वड़ी है तो दलितों में अल्पसंक्यतों में और भारती जनता पार्टी से संतुस्ट लोगों में कांग्रेस ने अपनी दखल और अपनी विस्वास को भाया है और प्लस नहीं मान भी रहे जो लोगों से बात प्रके बास में आती है मेरा अपना मानना है कि कांग्रेस जीस तरीके से अस्थानी निताओं को महत्व दिया है अस्थानी मुद्दों पर अपने आपकी राजनीत को केंद्रित किया है और भारती जनता पार्टी और वियारस के विकल्प के रूप में एक मजबूत राजिदिक पाकत के रूप में वह रही है तो वह जो इंटिंग मंसी का महावल है वह कांग्रेस के पक्ष बजाता हो दिख रहा है अब इस्तितिया है कि मनें जो जिन लोगों ने तेलंगाना बनाने के लिए संहर्ष किया क्या हुआ इस तरह के भावनात में गुद्धे काम करते नहीं अब यह होगा कि दस साल के साथनकाल में आपने किया क्या अगर आगर आप यह बात करेंगे और अगर आप एक जिसे के वियारस ने भी अलपसंख्यकों में केवल ऑवशी साल को प्रूसाथ रख्टा अलपसंख्यकों के जो दूसरे इदारे हैं वह सब किसरे एक भी खिलाफ क्योंकि उनको उनको ब्यारस के सरकार ने कोई महत्तु दिया नहीं और पर साथ रखा भी नहीं और यह मारना कि अलपसंख्यकों का एक मातर इदारा है यह यह में बहुत तारकी क्लिंडर नहीं का मज़तार की रही थी कि हैदराबाद ब्रहत नगर निगम के चुनाओं में जब लगों नगर निगम के चुनाओं में इसलिए उट लिया कि उससे में आप याद के जिए तो वहां बाल के चिती थी और बाल में सहायता पहुंचाने के नाम पर लोगों के मन में नाराजगी थी व्यारस सरकार निखला कांग्रेस संग्ठनात्र प्रूप से उतनी वजबूत नहीं थी जो ब्यारस ये संतुष लोगों ने कांग्रेस बीजएपी कोड दिया लेकिन बाद में दे धीरे-धीरे ये परसेश्चर बद कांग्रेस ने अपने प्रचार भ्यान को बड़े ही बड़े संतुरी तरीके से चलाया है और सीधे के सियार और व्यारस के उपर हमलावा रहा है खास दोर से जो भारती जो भ्रश्चाचार का मुलता है और जो सरकार की अनविजबिल्टी रही है पूरे 5 साथ मतलब वह कही दिखती नहीं थी एक लोग का होता है कि अप्रतिद्यों से मिल लेना मुख्यमंत्री का जनता दर्बार जनता के साथ संबाथ इस तरफ तमाम तरह के कारते मस्तकित पड़े रहे और जो मुख्यमंत्री की विजबिल्टी रही वह लोग वह बहुत ही कम रही राजिव उनको जब सरकार के कामकाज के मुल्यांकर्ण के अधार पर लोग जन्समर्थन की बात कर रहा है उसमें तलंगारा के सरकार ब्यारे के सरकार पिछड़ती हुने जरा रही है और कांग्रेस अपने आपको एक वेकल्पिक राजितिक ताकर तुर्क के रुक में प्रसुत किया है एक पहले से भी इनका सब एक बहतर ताल मिल रहा भी है कांग्रेस एक मुझोदगी भी रही है तो मुझे लगता है कि लोगों का विश्वास हासिल करने में कांग्रेस काफी हद तक सफल है और यह तमाम तरह के राजितिक सर्वेक्श्रों में दिख भी रहा है आज के छह साथ म कांग्रेस ने लोगों के बीच में अपने भी सुस्रेता बढ़ाई है अगर कांग्रेस वासरकार मना लेती है तो किसी को अविश्वास नहीं होना चाहिए जी जी बिलकुल सुनेल शुकला जी बहुत शानदार विश्लेशन और ये भी हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर कांग्रेस जो छे महिने पहले तक परदे में नहीं थी परदे के अंदर थी वो परदे के बाहर आ जाती है कांग्रेस सीधी फाइट देती हुई नजर आती है आखिर ये हुआ कैसे कि अगर इसकी समिक्षा की जाए कि बी आरेस और बीजेपी में लड़ाई होगी 2023 में यहीं कहा जा रहा था और खासकर 2019 के चुनाओं के बाद से तो बिलकुल ही वही परिस्थिती जो परिस्थितिय कि बीजेपी ने और जिसा भी आप बता भी रहे थे कि शहर में तो हैदराबाद शहर में राजधानी में ग्रेटर हैदराबाद में तो बीजेपी का नाम लेवा कुछ लोग दिख जाते हैं कुछ बैनर पोस्टर दिख जाते हैं लेकिन बाहर तो कुछ नहीं दिखाई दे लेकि बी आरेस के साथ जो है जो के टी आरेस थी पहले चलंगाना रास्टी समिठी वो आंदोलन से निकली वी पार्टी थी उन्होंने उनको इस बात का फाइदा मिला क्रेडिट मिला कि चलंगाना जब बना तो वो एक्टिव उसमें आंदोलन में थे उसके अभ्यान में थे तिलंगाना बनाया UPA की सरकार के दोरान लेकिन उसका फायदा मिला जो अब मुझे दिखाई दे रहा है बहुत से लोग कारण नहीं बताते हैं कि TRS को क्यों हटाना चाहते हैं कॉंग्रेस दिरूर प्रचार करी करप्शन का लेकिन आप जब गाओं में जाएंगे कुछ भाषा का भी हम लोगों का है कि हमको तेलगू नहीं आती उनको हिंदी नहीं आती है तो एक कम्यूनिकेशन कैप उस वज़े से भी है लेकिन जो हम जितना हम समझ पाए वो एक फटीग लेवल है एक उबाउपन है वो उबाउपन की वज़े से भी जो है जो मद्रपदेश में दिखाई दे रहा था कि मद्रपदेश में दोनों बाते हैं एंटीन कंवेंसी भी है और फटीग लेवल भी है शिवरा सिंग चोहान का फोटो देखते देखते हो ठगे है लोग तो इसलिए यहां पे भी वो दिखाई दे रहा है कि एक दो बार तो उनको इमोशनल एडवांटेज मिला चलंगाना राज समीची नाम है चलंगाना के अं से कॉंग्रेस से लड़ रहे हैं बिना किसी इमोशनल बैगेज के इसलिए मैंने कल भी कहा तो और फिर कह रहा हूं कि टियारेस या बियारेस और केसी आर अपने सबसे मुश्किल सुनाओं में हैं और और उनके लिए यह अस्तित्व का सवाल होगा है यह सुनाओ यहार और सबसे बड़ी बात कि लोग चाहने लगे हैं कि अब परिवर्तन होना चाहिए जो कह रहे हैं प्रशान टंडन जी और सबसे बड़ी बात यह कि केसी आर अपनी जीवन के अभी तक के सबसे मुश्किल चुनाओं से गुजर रहे हैं और इस मुश्किल चुनाओं को का बे लेकिन उससे पहले तीस तारिक को ही शाम पांच बजे से हमारा एगजिट पॉल देखना मत भूली है आप ओपिनियन पॉल हमारा देख चुके हैं ओपिनियन पॉल से एगजिट पॉल कितना चेंज होगा ये भी सामने आएगा और उसके अलावा तीन तारिक को तो हम सुबह च्छे वजे से आप तक पल-पल की रिपोर्ट रिजल्ट के रूप में देना शुरू कर ही देंगे वो पहुंचाएंगे ही और इस वक्त आप कारिकरम हमारा न्यूज पॉइंट देख रहे हैं सीधे तेलंगाना की राजधानी हाइदराबाद से कल चार मिनार पे थे आज हम जहां हैं हमारे पीछे सफेद कलर का की बिल्डिंग दिख रही है अगर फुल स्क्रीन लेकर आप आएं तो उन साथियों के लिए जो बाद में हमारे साथ जुड़े हैं और इस बिल्डिंग से नौकर शाह जो हैं इस राजधी को चलाने की कोशिश करते हैं ये सेक्रेट और विधान सभा भी तो उस हिसाब से ये बहुत ही बहुत महतुपूर्ण है जी तीन तारीक को जो जीतेगा वो यहां आएगा ये बहुत बड़ी बात है और इसलिए यहां ये बिल्डिंग को दिखाना बहुत जरूरी है क्योंकि लराई गहमा गहमी इसी बिल्डिंग के लिए हो रही है बहुत शांदार बिल्डिंग आप देख रहे हैं लाइटिंग की शांदार व्योस्था है और हमारे लिए अच्छा होता है कि कम से कम हम इन चीजों को आप तक पहुंचा पाएं और ठीक हमारे सामने शंख नुमा आकरिती में बना हुआ एक बहुत सुनदर ये हुसेन सागर पार्क कहलाता है लेक कहलाता है और बहुत ही शांदार ढंग से यहां पर एक शंख की आकरिती का स्टेचू बना हुआ है मॉनुमेंट कह सकते हैं जो भी कहें आप और उसमें शीशे की दिवारें बनी हुई है जिसमें अलग-अलग उसमें आप देखेंग यह जो कुछ है उसके अलावा जो हम देखना और दिखाना चाह रहे हैं वो यह है कि यहां की सियासत में क्या कुछ चल रहा है और सियासत की चर्चा लगातार कर रहे हैं हम आज जहां जहां घूम करके आए और कल हमने आपसे वादा किया था कि कल हम हैदराबाद से बाहर ज चाहने वाले कौन कौन से लोग हैं लेकिन देखिए कि OVC ग्रेटर हैदरबाद से बाहर नहीं है OVC ने नौ सीटों पर लड़ने का फैसला लिया है क्या सोचकर फैसला लिया है ये OVC उनकी पाटी जाने लेकिन उसके अलावा जो फाइट में है सिर्फ दो दल है और उसमें KCR बड़ी मुस्तेदी के साथ चुनाव लड़ रहे हैं और सामने R Factor काम कर रहा है R Factor यानि राहुल गांधी और रेड़ी रेवन्त रेड़ी इन दोनों का फैक्टर काम कर रहा है और इन दोनों को मजबूती देने के लिए दो लोग और भी हैं एक है प्रियंका गांधी दूसरे हैं मलिकार जुन खडगे तो इन चार की जोड़ी जो है वो क्या गुल खिलाएगी तीन तारिक को पता चलेगा हमारे साथ जुड़े हुए है विजे शंकर सिंग साहब उनके पास भी आना चाहता हूँ सिंग साहब बहुत कुछ साहब सुन रहे हैं हम लोगों का विशलेशन भी सुन रहे हैं हम लोगों की ग्रामीन रिपोर्टिंग ग्राउन रिपोर्टिंग भी देख रहे हैं आप आप से जरा समझों आपका विशलेशन समझों आपका अनुभव जो है वो क्या कहता है तेल लंगाने के सभी एकसाद शुरू हुए थे तो ते लंगाना को लिए प्रकाश जी आप भी सुन रहे हैं तमाम हमारे इन विशलेशनों को और ग्राउंड रिपोर्ट को भी देख रहे हैं जर आप से समझों कि आप भोपाल में बैठे भोपाल नहीं बलकी इंदौर में बैठे हुए हैं और मध्यप्रदेश पैक हो चुका राजस्थान पैक हो चुका है च्छतीस गड़ पैक हो चुका है मिजो यार तो लोगों ने जो बातें कहीं तो उस्ताइम लोगों में देख जो बड़ा बुड़ था और राहूल गांदे ने कहा कि तेलंगाना में दोराना सरकार नहीं सामन की सरकार जाएगी और प्रजिला सरकार आएगी तो इससे लोगों का उस साथ देखने लाए था लोग जो प्टाजा रहे था इसका मतलब यह है कि लोगों को विश्वास है रांदी में पिछले चनाव में भले ही कांग्रेस प्रमुख डल की रूपे नहीं हो प्रमुख विरोधी पार्ट नहीं रही हो लेकिन कांग्रेस ने इस बार यह चुछे वादे की इए एक हेरेंटी दिये उसका असर देखनको में रहा है रहा हुल के रेलियों में देखने को मिल रहा है भगल हमें पढ़ने को में रहे उनके मुतारिक रहूल ग fasting लाहूल के सिर के मारे में कहां त़ कि कसी आर्ड को प्रार चर्चा में और Allah को लगास्टाबरा ध़क्के पर धक्के लगते जा रहे हैं झुनाओ आयुग मैं भी दक्का लगाया कहा कि Ю तो यूजनाय राम राम राइतू बंदू यूजना वापस लेने की कुशिश थी वो नहीं हो पाई तो फुल मिलाकर ऐसा रखता है कि इस बार तेलंग लाना में प्रमुख विरोधी पार्टिया प्रमुख जोनल अर्डन कांग्रेस है और कांग्रेस सरकार बनाने की फोड़ लरिव नर्मुख विरोधी को अम्राज भी था कि कॉंग्रेस इस तरह से तेलंग लाना में एक चुनोती बनकर उबरेगी तेलंग लाना में ये शायद बी एसर को भी नहीं पत और कहे तो भारत राश्ट्र समीती को बी आरेस जो है उसको भी नहीं ध्यान रहा होगा नहीं चानक के कहे जाने वाले या चुनाओं को काम से जादा अपने उपर हावी करने वाले प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को पता होगा कि कॉंग्रेस पार्टी छुपे रुस्तम की तरह आगे आ जाएगी और यहां सीधी चुनोती देती हुई नजराएगी और बेपटरी कर देगी बीजेपी को पिछली दफ़ा बीजेपी ने सिर्फ एक सीटे जीती थी और अभी आज की तारीक में बीजेपी के पास पांच सीटे हैं क्योंकि उप्चुनाओं में उसकी जीत हुई हिंदू-मुस्लिम का कार्ड चलाया लेकिन उसके अलावा अभी क्या कुछ है व जो आप हमें दिखा रहे हैं और आपके अलवा अन्नी जो मीडिया सोर्से से जो हम लोग सोशल मीडिया से या अगबारों के ज़्वारा समझ रहे हैं उससे साफ साप ये लगता है कि भारती जिनता पार्टी की इस्थिती तीसरे नंबर पर रहेगी वियारेस और कॉंग्र में भी आ सकती है प्रशान जी ने बड़े विस्तार से सको समझाया और कारणों को बताया है कि लोग एक ही चेहरा देते देते ठक जाते हैं और एक ही वागे को कब तक स्विकार करते हैं तो ऐसी स्थिती में मुझे लगता है कि कॉंग्रेस कम बैक कर सकती है रहासवाल मीम क उभैसी शाहब का तो इसमें कोई दोरा नहीं कि उभैसी शाहब प्लांक किए गए हैं जाय कि ब dall। इस उम्मीद में प्लांट किये गए हैं कि वो मुस्लिम बोटों को काक सेगे ताकि मुस्लिम बोट गैर भाषपा दलों के बीच नहीं जाएं उनके पास नहीं जाएं लेकिन इसका एक उजरान में आपको इसलिए दूँगा कि याद कि यह जो बरतमान जो महराश्च सरकार है मैं शिंदे सरकार की बात है उद्धोस ठाकरे के मुस्लिम वाली सरकार की बात नहीं कर रहा हूँ इसके पहले जब हुआ था तो उस समय सदन में वैसी के दो में एमिलेज ने सदन से वाकाउक करके बीजेपी की सरकार को समर्थन दे दिया था उस समय और बाकी पार्टिया खिलाब में थे तो यह उसके इंटरे स्टेंडिंग है और आप खुदी बता रहे हैं कि साथ यह दस दस सीट यह लड़ते हैं तेलंगाना से और यूपी इतनी सीट लड़ते हैं आपके वां क्यों नहीं लड़ते हैं तो निशित रूप से इनकी मुस्लिम पॉलिक्स करने क कोई इरादा नहीं है मुस्लिम हित का कोई इरादा नहीं है लेकिन हां मुस्लिम पॉलिक्स और मुस्लिम हित के नाम पर यह भारती जंता पार्टी का एक तरीके से सहयोग करते हैं और इस रूप पर सामने आते हैं कि साब ठुपते भी नहीं है लेकिन यह चीजे सब को पता चल गई और मुसल्मानों में भी ये बात पता चल गई है कि ये धर्म की राजमीक बहुत लमेश मत्रक नहीं चलने वाली है इसे फिर से रोजी रोटी शिक्षा स्वास्ति मुद्व लाना होगा ऐसी स्थीत में तेलंगाना में जो हो रहा है वह रूद आश्चेल जनक है और कॉंग्रिस को लेकर भारती जनता पार्टी के गलत आकलन गी तो कॉंग्रिस को लेकर भारती जनता पार्टी का जो गलत आकलन है वो भार जोड़ो यात्रा के बास नहीं बदल गया मुझे लगता है कही ने कहीं जनता के मालिस में कॉंग्रिस को लेकर एक ऐसी सनेह रहा कि वो इने चाहते थे लेकिन वो थीजी हुए वे थे वो पाय हुए थे कि कॉंग्रिस की तरफ से कोई ऐसा प्रयास नहीं हो रहा है इसलिए राहूल गांदी की बाहर बाहर आलोशना होती रहती थी कि वो पार्टाइम पॉलिक्स करते हैं जनता की भीच नहीं जाते हैं जनता परणाम हमें हिमाचल में देखने को मिला करनाटक में देखने को मिला चत्रीज गाल और मजब्देश से इनके जीतने खबरें हर सर्वे बता रहे हैं डाजस्थान में बहुत तगड़ी फाइट है लेकिन तिर भी वहां जैसा लोग बता रहे हैं आंतम समय में कॉंग्रिस बहुत अच्छा लड़ी है और अगर तेलंगाना में अगर यह सफल होते हैं तो निश्यत रूप से उनकी बहुत बड़ी उपलब्दी होगी तो मुझे लगता है कि आप देख रहे हैं उसमें काफी कुछ दम है और हो सकता है कॉंग्रिस वह सरकार बना ले अगर नहीं बन हैं तो सरकार तो दूर की बात रही लेकिन यहां लड़ाई सीधी जो है वो केसी आर और रेवन्त रेड़ी के बीच कहलें या कॉंग्रिस पार्टी और बीरेस के बीच कहलें इनके बीच ही लड़ाई दिखाई दे रही है और सीधी टकर दिखाई दे रही है शेहर के बाहर भी होती है एक अलग अंदाज निराला अंदाज रहता है आपका जरा आपसे समझों कि आखिर क्या कारण है कि जो पार्टी दक्षिड में करनाटक की हार के बाद से एक बचा हुआ राज्य तेलंगाना हालांकि अभी आंद्रपरदेश भी बचा हुआ है लेकिन एक बचा हु होती भी नजरारी है बात मैं कर रहा हूं नरेंद्रमोदी की जिनके नाम पर चुनाओक बीजेपी लड़ रही है और नरेंद्रमोदी अगर यहां से भी आउट हो जाते हैं अगर चातिसगर और उधर बंद्रदेश से और मिजोरम से भी आउट हो जाते हैं तो फिर बचता क्या है अमने दो जी के देखिए अब यह तो प्रधानमांती नर्यमोदी जाने की वह अपने लिए क्या बचाकर रखना क्या चाहते हैं यह उनके उपर निर्भा करता है तुकि प्रधान मंती ने जिस तरीके से मत्यप्रदेश में राजीब जी खेल किया या राजिस्थान में रोखेल किया तमाम बढ़े नेताओं की जो है इतरीज काया वह बली चरहाने का काम किया अब उसके बाद तेरंगाना में क्या बचता है उनके पास प्रधान मंत्री को स बढ़ा है ने जिस तरीके से लगाता है और रहूर गांधी ने जिस तरीके से के लगाता है पिछले दिनों जो है इस सरकार के खिलाब केसिया की सरकार संगर्ष किया उससे बहुत कॉंग्रेस को एकदम लड़ाई में आपके ले आए हैं और उसके बाद जो रहुल गांधी की भारत जो यापता हुई ते रहंगाना में उसने अच्छा सा प्रिकाला है उससे भी कॉंग करना आज वी प्रणान्ति जब थे तो आज फिर उस बात को दोहरा रहे थे प्रणान्ति थे जो है वो भारती जंता पाइकी मर्राहुगांधिर के मुखा मिल बताने के लिए कि हम लगाता कि तो उसमें नरहीं दूभी बहुत ज्यादा असर जो हुआ है इसलिए भारती जि तो अब वहां चल रही है कि वह तो यह वोट कांसवर की भी रहनीती है वियास कि तफ करने के यह भी है कि कॉंग्रेस को जो नुक्सान पहुंचा सकता है मुझे रखता है यह प्रणान पहती है तब आएकि यह सूच रही है अमलेंदुची डिस्कनेक्ट हो गए हैं शायद सीधा आना चाहता हूं हमारे साथ जुड़ गए हैं राहुलाल जी राहुलाल जी आपके पास आना चाहता हूं कैसे आप देखते हैं इस चुनाओ को और खासकर तेलंगाना का चुनाओ अब कॉंग्रेस के लिए कितना मायने रखता है और कितना इंपॉर्टेंट इसलिए माना जाए कि इसके बाद से 2024 की तरफ बढ़ती हुई ना सिर्फ कॉंग्रेस बलके दूसरे दल भी दिखाई देंगे उस हिसाब से देखा जाए तो कितना महत्वपूर्ण है ये चुनाओ कॉंग्रेस पार्टी के लिए मुलासित द nossa इंता चुनाओ कॉंग्रेस के लिए काफी महत्rix मुना देखे यह यहां पे कांग्रेस रिकॉर्ट बनाने के तरफ जा पिए पहली बार हम लोग देखेंगे इक टेलंगाना के शंदर में कि कॉंग्रेस ने एक हितनवी लिखेंगी दुरियो पार्टि को हडा कर जिसका कि इतना ज़्यादा वर्टेस वह था उस वर्टष वाली पार्टी को तेक साथ एक समस्ते वह तैयार थी कि यह थी आम लिए पर लोगों में नराज़्गी की स्थिति होगी तो हमें मिल जाएगी सब्सक्राइब भारत जोड़ों यात्रा ने सबसे पहले स्थितियों को बदला और अगर हम लोग देखें जुलाई अगर सितंबर से पूरी की पूरी कॉंग्रेस की पूरी लडाई रही वह लडाई इस रूप में रहे कि जैसे जैसे दिन आगे बढ़ते चले गए कॉंग्रेस में काफी प् तुमाम यह प्रियंका गांदी के तुमाम विज्वाल से लंबे समय सब्सक्राइब लोग देख रहे हैं तो बी यारे जुनों अपना नाम भी बदल लिया ते लंगाना रास पमीटी सब्सक्राइब को भारत रास पमीटी कर लिया उस नाम को बदलके इसमें वह भूल गए कि उनके परती एंटी इंक्रमेंसिव पैक्टर काफी हाई है लोगों में नराजगी काफी जागा है और राहूल गांदी और कॉंग्रेस जिन वामनों को उठा रहे हैं जिन चीजों को उठा रहे हैं जनता का उसके उपर सब्सक्राइब विश्वास है तो तिलंगाना की ल तो देख रहे हैं लेकिन आज इस्थिति ही आ गई है कि कॉंग्रेस प्रिदे सिधे वहां पर बदल देने के लिए तो पर पूरे शक्ता के मैदान को बदल रही है और यह अगर याद करें कॉंग्रेस कि राज़ेती में कि देखिए कोंग्रेस में अलग लग जगा पर जहा चुनाओं में भी बहु कहा है तो टेलंगाना के चुनाओं में थे यह पही हैरते हैं तो पूरा आदिवाशियों के लिए वह दलितौ के लिए मुझत पूरा पूरा शंदस के लिए करते हैं आज तेलंगाना में यहीं सारे मुद्वे जो वो चुनाओं के मुद्व बने हुए तो एक चीज तो यह भी समझ में आ रही है कि अगर हम लोग इन पांचों राज्यों के विजान सवा चुनाओं को देखते हैं कि तेलंगाना इसमें सब्सक्राइब हो रहा है पहले के चुनाओं में जुच पीछ होते ही तुक होता है वह सप्कुनाओं की विजा पर्भू कर डियार कर दारीकी दिली सब्सक्राइब कि पुरई ग्रामिन के व्हे गई इंद्रा गांधी तो इंड्रा गांधी से लेकर राहल गांधी तक याद करने वाले लोगों की पूरी की पुरी पुली बनी बचीज़ है कि 2018 के चुनाव में बी आरे स्पोज उस समय उनको विलें प्राप्ट हो गिया था उनके तेंडरबापु नायटीव को बड़ा विलें के रूपे दिखाया था वहां के और उनको विलें बनाने में वह सफल हो गये इस बार बी आरे स्पुदी विलें बनके भूम रही है उनको कौघर पर उनके कि वहां के कम्यों कर दूर करने के लिए टमाम किसी और चीहों को दूर करने के लिए एंशी और कुनियों को बनास यह कॉंग्रेस पार्टी ने नहीं दिया है बलकि कॉंग्रेस पार्टी ने उनकी घ्राबंदी इस प्रकार कर दी है कि भी आरे सब खुद जन्ता के बीच में विलेन बन चुकी नहीं तो कुछना बार चंदरवापु नाइटी को बड़ा हराम से विलेन बनाके वह लडाई पर चुनाव लग रहा है यह सवाल का जवाब अभी तक नहीं मिल पा रहा है हम लोगों को पोचिए कि अगर वहां के 15-20% वाली सीटों के अगर हम लोग देखते हैं जो तलंगाना में स्थिती है कम से कम 29 सीटे कम से कम होती है उस दृष्टी से तो उन्हें कम से कम 29 सीटों पर चुनाव लड़ना चाहिए वह सीटों वह कभी नहीं लड़ते हैं तो यह जो रावल गंदी के जो आरोप हैं कि ओवसी भी आरेसी यह सबके सब लोग मिले हुआ हुआ है सबके सब सारे वो उसके कापी ज़्यादा कुश्टी हो जाती है इस आकड़े के साथ राजी में पिल्कल सही कह रहे हैं बहुत सारी बाते आब बता रहे हैं और इस तिलंगाना की चुनाव में बहुत सारे विशलेशन इस हिसाब से सामने आएंगे भी दोस्तों क्योंकि तिलंगाना ऐसा राज्य है जहां से आप कॉंग्रिस के उत्थान की बात कह सकते हैं क्योंकि अगर कॉंग्रेस यहां उस मजबूती के साथ फाइट करती हुई नजर आ रही है तो उसके पीछे के कारण क्या है देखे 36 गार मद्परदेश और राजसान में तो कॉंग्रेस जीती आई है और पिछली दफ़ा भी तीनों राजियों में कॉंग्रेस की जीत हासिल हुई थी और खासकर अभी राजसान और 36 गड़ में तो कॉंग्रेस की सरकार भी है लेकिन मद्परदेश में भी जीती थी उसकी सरकार छीन ली गई ये एक अलग बात है तेलंगाना में पिछली दफ़ा कॉंग्रेस बुरी तरह हारी थी और उस तेलंगाना में इस बार कॉंग्रेस मजबूती के साथ लड़ती हुई अगर दिखाई दे रही है ना सिर्फ लड़ती हुई बलकि कई लोग तो ये कह रहे हैं कि यहां सरकार ब बढ़ रहा है जल्दी से उसको खतम की और भी ले जाना है और डॉक्टर दीपक पाचपोर जी के पास भी आएंगे लेकिन पहले जड़ा ये जो फाइटिंग स्किल दिखाई दे रहा है ये आर फैक्टर का जिसमें राहुल गांधी रेवन्त रिड़ी की बात खूब हो र रही है राहुल सीम राहुल पी एम रेवन्त सीम ये चर्चा भी हो रही है तो ये फैक्टर कितना काम करता हुआ धरातल पर दिखाई जी यही की फैक्टर काम कर रहा है राजी जी और एक फैक्टर जो काम नहीं कर रहा मैं राजिस्थान में घूमा मैं मजजब पदेश में गया 37 गड़ में गए और शहर से लेके गाओं तक वहां पर लोग नरिंद मोदी का नाम जरूर लेते हैं आज आप देखिये कि हम लोग यहां से गए बेनलोर से ओ तरी हचे और कितना दूर तक गए गाओं में sunny गाओं में एक भी विक्जीं नरिंद मोदी का नाम नहीं लिया तो मोधी फैक्टर यहाँ पर है ही नहीं दक्षन भारत में मोधी फैक्टर केवल और केवल हिंदी भाशी छेत्रों तक सीमिच है दूसरी बात जो आप कह रहें कि फाइटिंग जो जोड़ी बनाकर फाइट करने की बात है या नेशनल लेवल पे रिजनल लेवल पे ये काम कर रहा है और गाहों के इस तरफ देखा मैंने कि वो लोग बात कर रहे है और एक बड़ा इंट्रेस्टिंग फैक्ट राजीव जी यह है कि यहाँ के अकबारों से भी दिखाई देता है कि अगर इसको दिखाई हूं मैं अकबार को तो यह कॉंग्रेस की तरफ से जारी किया वा गया विज्यापन है और इसमें कार्टून स्क्रिप की शक्र में बताया गया है कि किस तरीके से केसियार ने वो वादे अपने पूरे नहीं किये और यह तेलगू यह अंग्रेसी का अकबार है डिकेंग को निकल लेकिन यही तेलगू में भी जो है यह छपा है सारे अकबारों में फ्रंट पेश पे यह एड है और अब अंदर आते हैं तो आप देखिए कि इसका जवाब यह पहले यह आयड आया दो-तीन दिन पहले अब उसका जवाब तियार किया गया है केसियार की तरफ से कि उनने तस्वीरों की शक्र में जो जो उनने काम किये वो दिखा है और अब तीसरा आयड उसके बाद यहाँ पे आप देखिए कि कॉंग्रेस का है और कॉंग्रेस अपने सारे यहाँ पे वादे जो है वो दिखा रही है इस अकबार को देखिए इस विग्यापन को अगर तो कॉंग्रेस अपने तमाम सारे वाद्व यहाँ पर बता रही है और यह लगबख सभी अकबारों में तेलिगू और एंग्रेजी अकबारों में यहाँ पर जेखनों कमें सकता है और एक आखरी इस्तिहार आधे पेज का बीजेपी का आप देखिये कि ये आधे पेज का विज्यापन BJP का आपको दिखाई देगा तो इसी से मालूम परदा है कि BJP जो है यहाँ पे कितनी गंभीर्था सुनाव दर रही है और दूसरी बात एक बहुत इंपॉर्टन बात इन इस चाहरों को अगर आप देखिए वादे यानि जो वेलफेरिजम की पॉलिटिक्स है वो वापिस आ रही है और अगर आप इसको बड़े परस्पेक्टिव में देखे किसी और दिन इस पे और गंभीर चर्चा कर लेंगे लेकिन बहुत संखेप में कह रहा हूं कि छेत्री पार्टियां जब बनी जिसमें तेलंगाना सबसे नया राज्य है और केस और बे आरेस और के टी आरेस यह नई पार्टियां है जिए भर सत्ता में आई तमाम छेत्री पार्टियां, चाहे वो तरिमूल कॉंग्रेस हो, चाहे वो न्सीपी हो, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, ये कॉंग्रेस के ही विचारधारा के इर्दीर्द ये पार्टिया बनी और कहीं न कहीं ने कॉंग्रेस का ही वोट बैंक या प्रभावच छीना और उसी पर अपना वजूद बनाया एक भी पॉलिटिकल पार्टी छेत्री पॉलिटिकल पार्टी हिंदुत की आइडलोजी पर नहीं बनी वह केले बीजेपी है और अगर यह सबसे नया राज है और यह नई राजनीती शुरू करेगा अगर यहां से कॉंग्रेस जीत्ती है तो यह जो छेत्री पार्टियों का जो प्रभाव बढ़ा है उस पे उस पे भी इसका असर जाएगा और कॉंग्रेस का एक जो प्रभाव छिना था मेरे क्यास से वह वापिस आना शुरूआत होगी उसकी यह बहुत महतुपूर्ण बात आप कह रहे हैं छेत्री पार्टियों के प्रभाव का और अगर यहां बी आरेस को दबा कर कॉंग्रेस आगे बढ़ती है उपर उठती है तो इससे एक बात जो मैं जिस तरफ इशारा देख रहा हूं वो उत्तर परदेश के लिए भी है उत् को लगेगा कि देखिए नेता तो बहुत दूर से अपने तरफ आती हुई थी जो को देख लेता है तो उन्होंने देख लिया है और इसी लिए उस तरीके के बयान पिछले हाल फिलाल में अक्रेश आदों के आए हैं तो ये चुनौती अगर पेश करती है मजबूती के साथ तेलंगाना में केसी आर के सामने कॉंग्रेस पार्टी और अगर तीन तारिक को सरकार बनाने के लिए वो खड़ी दिखती है यानि कि रिजल्ट उसके लिए उसके पक्ष में आता है कॉंग्रेस पक्ष में तो आप ये तै मानिये कि एक रिजनल पार्टी यहां जो नैशनल बनने के लिए जिसने अपने नाम को टी से बदल के बी में कर दिया अनित लंगाना की जगह पे भारत कर दिया और उसके अलावा तब क्या बिहार से लेकर बंगाल तक उत्तर प्रदेश से लेकर तमाम अलग-अलग अगर राज्यों में जहां छेत्री दल हैं उन दलों के लिए भी गंबीर चिंतन का विशय नहीं है चाहे वो अरबिंद केजरिवाल क्यों नहीं हो सबके लिए गंबीर चिंता का विशय आने वाले समय में हो सकता है यह चर्चा हम कर रहे हैं हमारे साथ कुछ वरी साथी जरू कर दिया है बिल्कुल तो लाइट सिर्फ सफेद थी लेकिन अभी इस विदान सभा इसमें देखिए कि रंग बिरंगे लाइट साब को हमारे पीछे और इस बिल्डिंग की शोभा बढ़ाते हुए कभी पिंक कलर रेड कलर तो कभी ग्रीन और ब्लू अलग-अलग कलर में आप देख सकते हैं इस बिल्डिंग की शोभा बढ़ाते हुए और एक अच्छा विज्वल बनता है और ऐसे विज्वल के साथ अगर हम कारे करम आप तक पेश कर रहे हैं तो हमारा भी हमको भी अच्छा लगता है कि चलिए कुछ तो दे पा रहे हैं यहां आए हैं तो ह हमारे स्टूडियों में तमाम साथी जुड़े हुए हैं उन लोगों में से डॉक्टर दीपक पाचपोर जी के पास दीपक जी बहुत देर से सुन रहे हैं माफी चाहूंगा थोड़ा कारिक्रम में चर्चा ग्राउंड से ज्यादा हो रही है हो नहीं भी चाहिए लेकिन क् नहीं है तिलंगाना से 36 गड़ जो एक पर काफी बात हो चुकी है इसके बारे में बहुत ज्यादा नहीं कहूंगा लेकिंगे उसके दो फैक्टर और काम कर रहे हैं एक तो जो है वह सीदिन ओवसी का जो फैक्टर है अब लोगों के सामने जिस प्रकार से एक्सपोज हुआ बतब अब जनता के सामने ये बास सामने आने लगी है कि वह उनके पर्सेप्टन से अलग इस प्रकार से स्टांडगाट करते हैं इसमें जो सबसे बड़ा बुटाओ उभर कर सामने आया है वह वह इसी मतलब अपने एम और बीजेपी और बी आरे से के बीच की सांडगाट कि अब यह अब तक चीजें धकी होई होती थी बहुत ज्यादा को इसका अनलिसिस हो नहीं पाता था वहां पर जो है तेरा परसेंट मुस्लिम अबादी है अपने अपने तेलंगाना में और उसमें 45 सीटें आइसी हैं जिस पर मुस्लिम बोट जो है वो निर्नायक साबित हो तो आप हम तो अभी तक यही आश्यर करें कि केवल आच या नौ सीटों पर क्यों चुनाव लट रहे हैं अगर उनको उनको अगर गेम चेंजर होना है या उनको किसी तरीके से अपनी वाके एक वैट बरानी ची तो कम सकंब 45 सीटों पर तो उन्हें अपने खड़े करने थी अपने उमिद्वार हम तो अभी तक 29 सीटों की बात करें जैसे रहुल लाली ने याद दिलाया कि 29-30 सीटों पर लड़ना चाहिए लेकिन मैं इस तो लाटा देखना हूं 45 सीटे तो ऐसी हैं जहां पर सीधे सीटे मुस्टे बोट नेनायक हैं अब यह बात पूरे देश में जाएगी और जहां जहां यह चुनाओं लड़ने जाते हैं वह ऐसी सा वहां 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 वह एक्स्पोज होगी और यह सब्वाज उनका हमेशा पीछा करेगा कि आप यहां पर इतने सीटों पर लड़ने आ गया हैं महाराश्ची में प्रुदेश में आपके अपने राज म हैं वहां पर तो यह हाल है दूसरा जो बड़ा वहां पर काम करना वहां पर काम कर रहा है करनाटक का लगभा 75 प्रतिशन मंत्री मंडल जो से वहीं पर लेना डाले हुए है तेलंगाना में कॉंग्रेस ने उस राजी को बहुत ज्यादा महत उतिया हुआ है और हर आलक चाहत है कि प्रकार से वह राज भी अपने पास लिया जाए विस्तार हो रहा है तो मुझे अस लगता है कि अब वहां की छेत्री पार्टियों को अपने नजरिये का विस्तार भी करना पड़ेगा ठीक है आप अपनी छेत्री अस्पिता को समालिए जिचिस रुप से संगवाद की एक अउधारना के अंतरगार राज भी मजबूत होने चाहिए लेकिन आपका द्रिष्टकोन ऐसा व्यापक फुरा चाहिए कि आप सारे देश को भी आप ख्याल में रखे चले यह जो शूत्र किस्मिती जो राजबिती थी कि लोग छोटे-छोटे पार्टियों को कर लिया है यह भी बात अब दीरे-दीरे लोगों के सामने आ रही है और यह जो चीजे है वो कॉंग्रेस को अकेले बहुत मजबूती से ब्यारेस का वुकाबला करने के लिए खड़ा कर रही है और लोग उसे मजबूत बना रहे है राजी उची तो मुझे लगता है कि तीन तारिक को हम आप तक पहुचाएंगे लेकिन उसे पहले हम चर्चा कर रहे हैं कि आँ सियासत में क्या कुछ चल रहा है चुनाओ की प्रक्रिया और उस प्रक्रिया में कौन आ गया है कौन पीछे है जनता क्या को सोचती है बोटर्स क्या को सोचते हैं और उनके लिए कौन ब जो चलती रही है वहाँ पर ताले लगे हुए थे अनपूर्णा योजना अब ताले क्यों लगे हुए हैं दरवाजे पे खिड़की दरवाजे सारे बंद थे क्यों बंद हैं ये अपने को नहीं पता लेकिन इतना जरूर है कि कुछ योजनाएं घरातल पर उस मजबूती के सा काम नहीं कर रही है और इसलिए हमारे साथी प्रशान टंडन जी भी आपको दिखा रहे थे कि कॉंग्रेस पार्टी जब विग्यापन दे रही है तो वहाँ बता रही है कि देखिए करनी और कथनी में कितना फर्क है आना चाहता हूं सीधे सुनिल शुकला जी आपके पास एक बार फिर से सुनिल जी कैसे देखा जाए करनी और कथनी की बात और इसलिए शायद बहुत गंभीरता के साथ कॉंग्रेस पार्टी जो है वो चाहे करनाटक की बात हो या दूसरे राज्यों में भी जो कह रही है उन गारंटियों को ततकाल पूरा करने की कोशिश कर रही है वरना अगली दफा इसके सामने भी सर्टिफिकट लेकर दूसरी पार्टियां आ जाएंगी और कहेंगी कि आपने कहा कुछ और था किया नहीं इसलिए हम आपको वोट क्यों दें तो आप एक पहली बात की आप वादे कर रहे हैं वादों कुछ पर अमल करने की कोशिश आ रांवेस ने पैदा की है वही उसकी ताकत है इसके बगैर उसका प्रवर्वास संभों नहीं था लगातार जिस्तर के से वहांसिये पर चलिए आ रही थी और जो उसने एक तो अपनी राजमीत भी कोई परवर्तर नहीं किया सरकार के हमलों में जो उसके मुद्यत हो सो कभी नहीं छोड़ा और जो वाइदों को सरकार में आने पर पूरा करना यह तीन उसके राजितिक कोशल के सिती थी कि लोगों के बीच उसकी जनलों का प्रता बढ़ी है कि तेलंगाना के सिती हो गई कि तेलंगाना में केसियार में बीजेपी का साथ पकड़ करके अपने अपना राजित को स्विकार करने के लिए तैयार नहीं है जो राजनेतिक गल्तिक जनता देलेस ने करनाटक में किया वही केसियार तेलंगाना में कर रहे हैं अगर आप गैर भास्पा राजित करना चाहते हैं एक शेत्री दल के रूप में तभी आपका सित्त बना रहेगा जब अगर आप भास्पा के साथ दिखाई नहीं पड़ेंगे तो आपको आपका मद्दाता छोड़के चला जायेगा खास तोर से अल्वसंख्यक मद्दाता और वह मद्दाता जो भारती जनता पार्टी के राजी से असंतुष्ट है और ऐसे में कांग्रेस बिकल्प के रूप म रहें और इनके उनके इनके करें से चाहिये चाहिए तो विकलपतलास रहा है उसके सामने कांग्रेस के लावा और यही है कि कांग्रेस करनात्यक्य माझ मोध्योती के साथ आई क्योंकि जंता देलेस की जो दूरी दिखनी चाहिए थे बीजेपी के साथ वो लोग को दिखाई नहीं पड़ तो साम प्रदाइकता कि राजनी से जो संतुष थे जो लोगतांत्री स्थाओं के पर हो रहे हमले से लोग लोगा संतुष थे वह रोग के सामने जंता देलेस के त दस साल तक चल गया लोगों ने से केसी आर के निद्रट को शिकार किये लेकिन अगर दस साल की गवर्नेंट में रहने के बाद उसी मुद्दे की आप करेंगे तो लोग आपके साथ जोड़ने वाले नहीं चेतरी दल के रोप में केसी आर की बडियस फलता है जो उन्होंने और विविन राष्टी मुद्दंपर भार्ति अंतार पार्टी से एक संघर्स करने के टाके करूकру बर्ने का स्ऴपता हुए और गयर भाशप जो बन दाता है वह कंग्रेस को चलता चलागे और कांग्रेस ने अपने राजितिक एजन्डे को साफ कर दिया कि हम के सियार के खिलाप हैं हम सामप्रदाइक्ता के खिलाप हैं चुनावी किये गए वादों को पूरा न करने का जो आरोप है इस सरकार के खिलाप उसके विरुद्धम है और जंता से जुड़े हो जो सवाल है हैं उनके समाधान के लिए हमारा एक राजितिक संकल है हम लोगों को सामाजिक सुरक्षा देना चाहते हैं हम विरुजगारी के मसले पर भी आपके साथ खड़े हैं और महाई से तरस लोगों को गैस का सिलिंडर हो चाहिए आर्थिक चाहिता हो वह भी हम देने के लिए तया उन सभी को लेकर के कांग्रेस ने आगे बढ़ने की कोशिश की और यह हालत ही हो गई कि एक छेत्री पार्टी के लिए भी बड़ी चुनोती बनके सामने आगे देश में कहीं अब तक हैसीति नहीं बनी अलाकि यह प्रविर्द शुरू हो गई जब मुर्षीदाबाद में क लगने लगा कि भार्ति जम्तापर्टी से सनतुस्त। लोग कांग्रेस के तरफ देखने लगे हैं हैं कुछटत्रवा के बहराष्ट में म rozp के उमढआब को राया सिपा दो लगने लगा कि इक से रूप में स्वभाव इक सिच्वाइस समय द्रह बढ़ी है जो भारती जन्ता पार्टी से असंतुष्ठ है या भारती जन्ता पार्टी के विकल्प के रूप में एक राजीती देखना चाहते हैं और यह जो भी सुस्रेता कांग्रेस ने बनाई है अपने मुद्दों के अधार पर सबसे बढ़ा है कि यही वज़ा है कि राज में बिजोरम में बीजेपी प्रचार तक नहीं कर पाई उसके पास सुमिद्वार तक नहीं बिलेचार जीटों के लिए और तेलंगाना में जो लोगसभा के चुनाव के दोराद चार सीटों जीतने के बार एक ताकत बन करके ओवरी थी लग रहा था कि एक वड़ी ताकत हो करके एक बुसुरा का नुक्सान कर गए और कांग्रेस को ताकत देया और आज यहालत हो गए कि इस जो सर्विक्षन करता हैं वह कहने लगे है कि कांग्रेस वहाँ सट्खा में आ सकती है जी बिलकुल सही आप कहरे हैं और यही हम भी ग्राँड पे देख भी रहे हैं कि कॉंग्रेस शायद सट्था पे काबीज हो जाए लेकिन ये तो तीन तारी को पता चलेगा जो जनता से हम लोग बादचीत करते हैं जो विचार उत्पन होते हैं विचारों को आप तक हम पहुचाते हैं आना चाहता हूँ सीधा आप जल्दी जल्दी थोड़ा सा शॉर्ट कमेंट भी चाहूंगा आप लोगों से डॉक्टर प्रकाश हिंदुस्तानी जी आपके पास आना चाहता हूँ अब यहां से जबकि कल आखरी दिन है चुनावपरचार का और कर्णाटक समाबत तेलंगा नजो है वो उसका चुनावपरचार समाब्त हो जाएगा कैसे देखा जाए देश की राजनीती को कैसे देखा जाए किस दिशा में जाते हुए देखा जाए क्योंकि इसके बाद अब 2024 की तैयारी होगी जिसमें बहुत कुछ हभी बहुत सारे ट्विस्ट बाकी हैं आप याद कीजिए 2019 का चुनाओ पहले बाते कुछ और होती थी लेकिन अच्छानक पुलवावा हो जाता है कहानी बदल जाती है अब यहाँ से 2024 की तरह बढ़ते हुए क्या कुछ आप देखते हैं डॉक्र प्रकाश हंदुस्तानी जी राजिव जी मुझे लगता कि कॉंग्रेस पार्टी ने करनाटक के चुनाओ के वक्ति तेलंग नाना की रण्मूती बना ली कॉंग्रेस ने तभी टाय कर लिया था कि कौन उनके दोस्त है और कौन दोस्त की तभी तो इतना खुल के सी पर निशाना साथ रहे हैं केसी आरफा मिशाना साथ रहे राहूल गांधी और जब करनाटक में चुनाओ प्रिशार का अंतिम दिन था तब करनाटक से लगी तेलंग ना किसी कीमा में कांग्रेस के अगर प्रकरांतर में देखे तो यह वो फांच पतिशत तक हो जाते हैं इससे कांग्रेस की दो सीटे कम हो गई बहना तो दूर रहा लेकिन पिछले चुनाओ के अलभाव कांग्रेस को काम आ रहा है और कांग्रेस ने लक्ष बना लिया कि से क्या कर तभी गारंटी दी है कांग्रेस तिर अभी आपने दिखाया भी किस तर्ष बार में विध्यापन में कांग्रेस कि यह बात बताई कि हम क्या गारंटी यह दे रहे हैं उसका व्यापा कसम जैसा कि ओर राजियों में भी हो रहा है क्यालंग आना में भी हो रहा है मुझे लगता कि कॉंग्रेस में बहुत सुमिचानी धंग से सही रणनीती के तहद सही कदम उठाए हैं तुना में उसे अप्षित प्रणा मिलेंगे इसी से केसी आर घबराए हुए हैं केसी आर के सामने अब बीजेपी जो इसके पास जाना च जी कॉंग्रेस ज्यादा करीब है बजाए बीजेपी के सत्ता मतलब बीजेपी जो है वो ऐसे भी थोड़ा सा आउट होती हुए दिखाई दे रही है तेलंगाना में तेलंगाना की ही बात कर रहे हैं और अगले कुछ दिनों तक तेलंगाना ही नहीं बलकि अब फिर से पां परिजनल नतीजे जो होंगे रिजल्ट सामने आएंगे उस दिन सुब़ची बज़े से हम आपके बीच मौजूद रहेंगे इस वक्त मौजूद है हम हैदराबाद में और पीछे आप देख रहे हैं सेक्रेटरियट है स्टेट सेक्रेटरियट और यहीं से इस राजी का चालन में विधान सभा की क्या भूमिका होती है और विधान सभा की 119 उमिदवारों की जो विधायक चुनके आएंगे उसकी क्या भूमिका रहेगी आना चाहता हो जल्दी से राहुलाल जी आपका भी अब एक एक करके क्लोजिंग कमेंट की ओर आपका क्लोजिंग कमेंट तेलंगाना को लेकर राहुलाल जी अगर हम लोग राहस्थान से तुल्णा करें आपको याद होगा कि जब राहस्थान का चुनाव पास में आया है तो इडी कैसे अक्टी हो गया सो गलोग के बैटे को 17-18 साल पुराने मामले को लेकर पूस्ताश करने शुरू कर दी लेकिन फिरा पादे यह तेलंगाना में कवित जो ब्यारस की जो है उनकी जो बेटी है कविता के उपर उनके उपर आप देखे हाल खिलाल में की ब्यारी एडी की कोई कथी नजर नहीं आएगी वहां पर यह केंद्री एजन्सियां मिल्कल चुप्पी साथ के कोई सरकार को परिशा सब्सक्राइब करने के लिए तो यह उत्तर भारत में स्थिति बनीवी थी और फिर्स को लेके अब वह स्थितियां तलंगाना तक में वह खुल चुकी है कि आखित जमेनी स्थिति क्या है तमाम जो आप लोग जो ग्राउंड रिपोर्ट दे रहे हैं तमाम दूसरे पत्रकार मित्र हुआ हुआ है ग्राउंड पे हर किसी करना है कि तेलंगाना कि इस तुमाव में पांचो राजियों में सबसे अलग है जैसे जैसे पर टेर दिन बित्ता है कॉंग्रेस की लहर में वृद्धी हो जाती है यानि अग्ला दिन आज आज को पर लेश की लार आपको दिख रही है अगले दिन उस को आदे लगातार जारी है तो कॉंग्रेस में अपने आपको जिस तरस्ते मजबूत किया है वह बिलकुल एक स्टांदार चीजर उन्होंने स्टाबिद कर दिया के लिए काशी जादा है कि डे सक गारंटी एक पर जिश्वास करता है बारतिय दानाव के लिगारंटी पर दो झार्ले लिग दिया उसकारण से कॉंग्रेस की चवी काफी मजबूक बनी है और उसको लाग ना केवल इन चुनावे पांच भीसा चुनावे मिलने वाला है रादीव जी इसका अफिर व्यापक लाग कॉंग्रेस को ना स्कुष कर दिया है कि वह केवल सब्सक्राइब करें लोग कल्यानकारी सरकार चाहती है और ऐसी सरकार देने वाली पार्टी को चुन करके लाने की कोशिश में है और जैसा कह रहे थे विराहुलाल जी की हो ये रहा है कि डे बाई डे जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता जा रहा है चुनाओ की घड़ी और मदान की घड़ी जो है वो नजदीक आ रही है आपके पास आऊं क्लोजिंग कमेंट के लिए लेकिन आपसे पहले जरा आना चाहता हूँ विजे शंकर सिंग साहब आपके पास आपका क्लोजिंग कमेंट समझना चाहता हूँ लहर कांग्रेस की तरफ बढ़ती भी दिखाई दे रही है उस पर आपका क्या कहना है किसी यहर ने राज्य बन बादिया वो आंधोनल किया राज्य बना राजी यूपे अट का फैसला था जन्टा नुए उनका हाटो हाट लिया और उनकी सरकार दस साल चला थी प्रिवी ग्रण के लवा और कोई मुड़्दा नहीं है कि कॉंग्रेस की सबसे बड़ी उपलब दी है कि कॉंग्रेस ने इंग पांचो राज्यों के चुनाओं में पांचो राज्यों को चुनाओं को भार्ची जंता पार्टी के एजन्डे पर जाने नहीं दिया और यह उसकी सबसे बड़ी खोदी है यहाँ तक की राजस्थान में भी जैसे ही कनिया लाल के मर्डर की बात उटी तो इसे ही यह कहना शुरू कर दिया कि इसकी जांस तो पर खुद को केंद्रित किये हुए है और जो संगठित लूट पूजपतियों द्वरा क्रोनी के अप्ट्रेलिजम में की जा रही है उसके खिलाब जिस्टर की से खुल के है उसे जंता के उम्मी दोरा चाहें बढ़ी है और यह लहर मुझे लगता है उसी का कही न कही परतन आपको दिखाई दे रहा है जहां लोग खड़े हैं राजीव जी यह उस्मानिया उन्वरस्टी की जगह है यहां वाटसेफ उन्वरस्टी का प्रभाव कम है और यही वज़े है कि बीजेपी के बीजेपी जो प्रचार का बकसा यहां पर लेकर आई उस प्रचार के में हिंदू, मुसल्मान, सामपरदाइक्ता, नफरत वो पैकेज लेकर आई यहां पर जो पैकेज राजासार में लेकर गई जो उत्तर पदेश में बड़ी आसानिस चल सकता है आप देखें कि योगी आजी तरास कि यहां रैलिया हुई वो रैली में बुर्डोजर लेके ल जाते हैं, यहां पर हमने देखा कि कुछ नहीं, यही वज़े है कि यहां पर बीजेपी दिखाई नहीं देती कहीं भी, क्योंकि समाज में नफरत नहीं है, समाज यहां का बेहतर है, उन्नत है, और यही वज़े है, तो आप देखिएगा कि मेरा जो अंदास है कि बीजेपी के पास लोक सभा की चार सीटें हैं पता नहीं विधान सभा में भी चार पहुंच पाती हैं कि नहीं ये देखना होगा तीन तारीक को हम बताएंगे देखेंगे कि आखिर किसके पास कितनी सीटें आती हैं लेकिन लोक सभा की चार सीटें रखने वाली बीजेपी को चार सीटे मिल पाती है कि नहीं विधान सभा में ये भी बड़ा सवाल है अलांकि 2018 के विधान सभा में बीजेपी मात्रे एक सीट जीत पाई थी और अब आगे क्या कुछ होता है वो तीन तारीकों पता चलेगा इस कारेकरम को समाप्स करने से पहले बहुत बहुत शुक्रियादा करना च साथियों को जो हमारे साथ जुड़े रहे सुनिल शुकला जी डॉक्टर प्रकाश इंदुस्तानी जी हमारे साथ जुड़े रहे विजे संकर सिंग सहाब हमारे साथ जुड़े रहे राहुललाल जी हमारे साथ जुड़े रहे डॉक्टर दीपक पाशपोर जी अमलेंदू अध्याई जी और हमारे साथी यहां ग्राउंड पे प्रशान टंडन जी आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया बहुत धन्यवाद और बहुत शुक्रिया बहुत धन्यवाद आप तमाम साथियों दर्शकों और हमारे सुपशिन तक जो हमारे सकारिकरम को देखते ही नहीं बल अच्छा लगता है तो आप सब का बहुत बहुत धन्यवादा अदा करता हूँ कल शाम फिर न्यूज पॉइंट लेकर हम ऐसे ही हाजिर होंगे और आज से लेकर कल तक में क्या डिफरेंस आता है कल किसी और दिशा में जाएंगे लेकिन साम को लोट कर हैदराबाद आएंगे और हैदराबाद में पूरे आउटर हैदराबाद यानि अलग अलग गाओं शेहरों तस्बों में क्या कुछ चल रहा है वो आप तक हम पहुँचाएंगे तिलंगाना बहुत इंपोर्टेंट है हम मौजूद हैं तिलंगाना में हमारी नजरों से तिलंगाना के इस चुनाओ का लुथ पर उठाइए मज़े लीजिए और तीन तारिक को रिजल्ट देखिए बहुत बहुत शुक्रिया बहुत धन्यवाद आप लोगों का नमस्कार गुड़नाइट शुबरात्री शब्बा खेर